और फिर उसके बाद इसकी अगली जो प्रेपरेशन है, थोड़ा सा पानी डाल के फिर डालेंगे इसमें चीनी और उसको। नमस्ते दर्शकों, क्या हाल है सबके? होप सो आप इस पेंडेमिक टाइम में ठीक होंगे अपने घर पे। मैं भी अपने घर पे ठीक हूँ और घर पे हूँ, नई नई डिशें रोज़ ट्राई कर रहा हूँ। तो आज वैसे तो आप लोगों ने थंबनेल में पढ़ लिया कि कौन सी डिश बनने वाली है। वैसे तो अभी बरसात का मौसम है, क्योंकि ये जो डिश है बेसिकली ठंड के मौसम में ज़्यादा बनती है और बरसात का मौसम था और वैसे हमने किसी पर्पज़ के लिए दाल भिगोई थी, तो अपना शैतानी दिमाग चल गया कि भैया इसका तो कुछ बनाना चाहिए, साथ में ब्लॉग भी बन जाएगा, साथ में खाने की डिश भी बन जाएगी। तो बेसिकली आज हम बनाने वाले हैं moong dal का halwa. तो moong dal तो मैंने ले ली है, तो जल्दी से चलते हैं kithen में और शुरू करते हैं अपना moong dal का halwa. तो दोस्तों इस वीडियो में मेरा साथ दे रहा मेरा भाई moong dal का halwa बनाने में। भाई सबको हेलो कर दो।
हेलो।
तो अभी हमने moong dal भिगो दी थी, अभी इसके जो ग्रीन ग्रीन कलर के रैपर है कुछ, वो हम जो छिलके हैं बेसिकली। तो ये दाल moong dal हमने भिगो दी थी, मैंने आपको जैसे बताया है। और इसके जो moong dal के छिलके हरे कलर के, ये हमने थोड़े से अलग करने हैं, वरना ये छिलके अच्छे नहीं लगेंगे दाल में। तो सबसे पहले थोड़ा पानी में इसको धो के इनको भिगो के हम करेंगे अलग अच्छे से। तो इस प्रोसेस में थोड़ा सा लगेगा टाइम। सो दोस्तों बेसिकली हमने दाल को कर लिया था साफ़ और अब बारी है इसको ग्राइंड करने की। तो मिक्सी अपनी लग चुकी है, अब जल्दी से डिब्बे में डाल के इसको करते हैं ग्राइंड, क्योंकि moong dal का halwa जो होता है इसको ग्राइंड करके इसको पीस के ही बनता है। तो जल्दी से शुरू करते हैं। सो दोस्तों सबसे पहले हम कढ़ाई गर्म होने के लिए रखेंगे, फिर इसमें जाएगा सीधा अपना desi घी। desi घी इतना कि जितने में अपना halwa आपको तैयार हो जाए, तकरीबन आपको अंदाज़ा नहीं लेना पड़ेगा desi घी। तो जल्दी से डालते हैं इसमें घी। सो दोस्तों अपना जो घी है वहाँ उससे गर्म होने की फ्रेगरेंस आने लग पड़ी और हल्का हल्का सा धुआं आने लग पड़ा है। तो इसका मतलब ये साइन है कि इसमें हमें अब ये अपना ये पेस्ट दाल वाला डाल देना चाहिए। सो जल्दी से पेस्ट को डालते हैं।
सो दोस्तों बेसिकली आपको जो अपना moong dal का halwa होता है उसके लिए ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है एज़ कम्पेयर टू हमारा suji ka halwa हो गया, आटे का halwa हो गया या गाजर का halwa हो गया। तो अभी हमें इस moong dal के हलवे को उतनी देर तक इस घी में भूनना जब तक तो ये तेल ना छोड़ दे और जब तक ये जो हमारी कच्ची दाल की जो फ्रेगरेंस है वो ना चली जाए। जब तक हमारी भुनी हुई दाल की फ्रेगरेंस नहीं आती तब तक हमें इसे हिलाते रहना है। तो जल्दी से इसे हिलाना करते हैं चालू ताकि ये नीचे जल ना जाए, ठीक है। सो दोस्तों अभी जो अपना halwa हाफ कुक हो चुका है और यकीन नहीं करोगे कि सबसे ज़्यादा टाइम जो है ना इस हलवे को बनाने में लगता है। और आपको जब आप दाल पीसते हो तो उसमें इतना पानी नहीं होना चाहिए कि आपको टाइम ज़्यादा लगे। और आपका जो है मतलब जब हम इसको घी के साथ डालते हैं तो एक छोटे छोटे से गोले जैसे बन जाते हैं, तो वो फॉर्म ना हो। इसके लिए एक तरीका ये भी है कि जब आप इस दाल को पीसते हो तो उसी टाइम आप वो इसमें घी वगैरह डाल के वो भी उस टाइम भी पीस सकते हो, बट हमने वैसा नहीं करा। हमने पहले घी को गर्म करा है और उसके बाद दाल को डाला। और अभी भी मेरे को लगता है कि अराउंड आधा घंटा और लगेगा इसको पकाने पकाने में। उसके बाद का प्रोसेस और उसके बाद का प्रोसेस भी I think half an hour लेगा, तो तकरीबन 1 घंटा और लगेगा इसको पकाने में। और बिल्कुल धीमी धीमी आंच में पकाना पड़ता है क्योंकि अगर आप आंच तेज़ करोगे तो ये हो सकता है कि आपका halwa जल जाए और टेस्ट वगैरह ना आए हलवे का। सो धीरे धीरे इसको पकाइए और अच्छे से कुक करिए। तो बने रहिए मेरे साथ जब तक halwa तैयार नहीं होता है।
2 hours later.
सो दोस्तों almost half an hour cook करने के बाद इसका कलर हलवे का थोड़ा सा चेंज होना चालू हो गया। तो भाई मैं भाई को बोलता हूँ कि जल्दी से कैमरा पकड़िए वरना जल जाएगा। सो दोस्तों ऑलमोस्ट आधा घंटा कुक करने के बाद अब हल्का सा moong dal का कलर चेंज चालू हुआ है। कलर मतलब हल्का सा ब्राउन ब्राउन होने लगा, मतलब इसका मतलब है कि moong dal का halwa भून रहा है। तो I think 10 से 15 मिनट इसको और भूनेंगे अच्छे से। और फिर उसके बाद इसकी अगली जो प्रेपरेशन है थोड़ा सा पानी डाल के फिर डालेंगे इसमें चीनी और उसको उस टाइम तक भूनेंगे जब तक ये अपना घी ना छोड़ दे। तो अभी देखिए कलर इसका ब्राउन होना चालू हो गया है। और जो एक फ्रेगरेंस मैंने आपको बताई थी ना कि एक भुने हुए हलवे की फ्रेगरेंस आती है, तो वो भी आनी चालू हो गई है। और बाकी अपना पसीने से हो चुके हैं बुरे हाल, कब से यहीं पे लगा हूँ मैं, बुरे हाल हो चुके हैं। और फ्रेगरेंस इतनी अच्छी आ रही है कि मज़ा आ जाएगा भाई। और moong dal का halwa हमने पहली बारी कुक कर रहे हैं अपने घर पे, बाकी तो हलवे सब खाए हमने बट moong dal का खाया नहीं था। तो इस बारी हमने सोचा कि moong dal का halwa क्यों ना ट्राई करा जाए। तो दोस्तों अपना जो halwa ऑलमोस्ट जो है ब्राउन हो चुका है। अब इसमें थोड़ा सा हम डालेंगे पानी। पानी इतना डालना बस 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 भाई हो गया, बहुत हो गया बस। और इसमें डालेंगे चीनी। चीनी अपने घर वाले थोड़ा कम खाते हैं बट आज हम उनको ज़्यादा खिला देंगे क्योंकि ये halwa जो होता है कभी कभार बनता है तो कभी कभार चीनी इसमें डलती है। भाई थोड़ा और डाल दीजिए इसमें बस। और इसको हलवे को अब हमने जब तक गर्म करना है जब तक इसमें क्या बोलते हैं घी ना छोड़ दे। और अब इसको फिर से हिलाते रहना है बिल्कुल। और जो अपनी आंच है ना बिल्कुल धीमी रखनी है ताकि ये halwa जले ना। सो दोस्तों ऑलमोस्ट सारा अपना halwa रेडी हो गया था। तो अभी टाइम है इसको सर्व करने का। तो सर्व करने के लिए मैं लेके जा रहा हूँ बाहर और घर वालों से पूछते हैं इसके रिव्यू कि कैसा बना है।
सो सबसे पहले लेते हैं ताई जी का रिव्यू कि कैसा बना। ताई जी कैसा बना है ये फिर?
अच्छा,
अच्छा, कितना अच्छा बना है?
बहुत अच्छा।
अच्छा, मज़ा आ रहा खाने का। और ताई जी अपनी गई है शर्मा।
हाँ।
अब चलते हैं मम्मी के पास, मम्मी पापा और भाई से पूछते हैं कि कैसा बनाया मैंने halwa आज। सो जल्दी पूछते हैं।
बहुत बहुत टेस्टी, बहुत बहुत ही ज़्यादा टेस्टी।
अच्छा, तो पिताजी से पूछते हैं, डैडी जी कैसे बना halwa?
हाँ जी।
halwa एवरेज एवरेज है,
Wait a minute.
Average.
Average है।
बाकी बाकी जो halwa गुरुद्वारे का कड़ा होता है उसकी बराबरी तो नहीं है।
हाँ हाँ, आप बताओ किस चीज़ का halwa है वैसे बताओ।
मुझे तो सूजी तो नहीं लग रही है, पर मैं
हाँ बताओ।
अच्छा मूंग की दाल, मूंग की दाल तो थोड़ा थोड़ा मतलब 100% तो नहीं है, फिर भी कुछ ठीक ही है।
हाँ, और भाई से पूछते हैं।
ओके।
तो भाई अपना halwa हो गया सक्सेसफुल, क्योंकि अपने घर वालों ने रिव्यू दे दिए अच्छे, बाकी पिताजी थोड़े अपने खुश नहीं है, बाकी हम प्रोफेशनली इतने अच्छे कुक तो है नहीं। और halwa अपना टेस्टी है। चुप रहना। तो दोस्तों अपना halwa हो चुका है ख़त्म। और बाकी मैं रिव्यू बताऊं दोस्तों, halwa हर कुछ बना था, थोड़ा सा देसी घी कम था। और घर वालों की आप प्रॉब्लम समझ ही सकते हो कि घर वाले अपने जो desi घी ज़्यादा नहीं देते हैं कि ख़त्म हो जाएगा कुछ भी है मतलब। तो halwa अपना अच्छा बना था, मस्त आया था एकदम, मज़ा आ गया मतलब जैसे शॉप से लेते हैं ना वैसे ऑलमोस्ट वैसा ही था। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो आप भी इस रेसिपी को अपने घर पे बना सकते हैं और अच्छी तरह से इसको प्रेपरेशन करके इसमें बादाम डालो, कुछ कुछ फ्लेवर के लिए आप इलायची वगैरह डाल सकते हैं, तो ये halwa और काफ़ी अच्छा बन सकता था। तो अभी इसी नोट पे इस वीडियो को करते हैं एंड, और मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और हाँ, अब तक यहाँ तक आ ही गए हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। moong dal भिगोई थी, 2 मिनट चुप हो जा, ओ जल्दी आ रहा, ओ क्या बंदा रहा, मारा सारा खोआ खराब हो गया, दिखा इतना आधा किलो खोआ सारा खराब हो गया, क्या करना।